नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं AMIT commerce point से अमित सर आप लोगों के बीच में lesson number first part second लेकर के आया हूँ। लास्ट की वीडियो में हम लोगों ने कंप्लीट किया था इंट्रोडक्शन ऑफ accounting का मीनिंग, उसके फीचर्स, उसकी प्रोसेस को। और जैसा कि मैंने कहा था कि सेकंड वीडियो में मैं आप लोगों को जो पार्ट रह गया है वो करवाऊंगा। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक share subscribe करें हमारे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुँचाएँ। धन्यवाद। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट अपनी बहुत ही इंटरेस्टेड वीडियो, जिसमें आज का टॉपिक रहेगा हमारा इंपॉर्टेंट और तीन नंबर का क्वेश्चन भी बनता है। बहुत आराम से समझेंगे इसको। Maintain the record can be done by the book keeping and accounting. देखिए, what is book keeping and what what is meaning of accounting, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एक माइंड में आता है बच्चों के कि Book keeping क्या है और accounting क्या है। तो सबसे पहले Book keeping के मीनिंग को बड़े आराम से समझते हैं। देखिए, मैंने लिखा है कि book keeping is the process of systematic record of financially aspect of business transactions in appropriate book of account. देखिए ना, यहाँ पे जो अप्रोप्रिएट एक नाम आया है, इसको वो कहते हैं कि किसी चीज़ को चार्ज करना, किसी चीज़ को रिकॉर्ड करना। जो रिकॉर्ड नहीं हो उनको रिकॉर्ड कर लीजिए। सिस्टमेटिक मैनर का मतलब होता है कि सिस्टम से, यानी कि कैश ट्रांजेक्शन कैश बुक में, परचेज का परचेज में, सेल्स का सेल्स में, रिटर्न्स का रिटर्न्स में, क्रेडिट का क्रेडिट में। प्रोसेस मैंने ऑपरेटिंग साइकिल बता दी थी किस तरह से प्रोसेस होता है। पहले जनरल में जाता है, फिर लेजर में जाना, फिर उसके बाद उसका रिकॉर्ड ट्रायल बैलेंस में जाएगा, फिर उसके बाद समराइजिंग होना, फिर इंटरनल एक्सटर्नल यूजर्स के द्वारा एनालिसिस होना कि फर्म प्रॉफिटेबिलिटी में चल रही है, लॉस में चल रही है, ये निकालना। फाइनेंशियली पोजीशंस जो निकाली जाती है वो फाइनेंशियल पीरियड ऑफ टाइम में निकाली जाती है, पूरे साल भर में। ऐसे नहीं कि बिजनेस आज स्टार्ट किया है तो आज ही आपको प्रॉफिट हो जाएगा, बहुत सारा लॉस का आप एनालिसिस कर लोगे, नहीं। कोई भी दुकानदार अगर दुकान खोल रहा है तो वो ये मान के चलता है कि एक साल तक मुझे इस दुकान को चलाना होगा और धीरे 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 करके लोग उसको जानते हैं, पहचानते हैं, मार्केट में उसका नाम फैलता है, उसको लोग ज़्यादा उसके गुड्स को लेना लोग पसंद करते हैं, यूज़ करते हैं। धीरे धीरे करके लोग उसकी गुडविल को मेंटेन करना चालू कर देते हैं और वो दुकान एक समय के बाद अच्छी अपनी पोजीशन बना लेती है। तो ये एक Book keeping का एक सिस्टम है जिसको रिकॉर्ड करना है हमें ट्रांजेक्शन्स में। रिकॉर्ड मैंने बता दिया, यह है Book keeping, इस पर हम आगे और चर्चा करेंगे। नेक्स्ट है Meaning of accounting. Accounting एक प्रोसेस है। देखिए accounting क्या है, accounting is the process of recording. Record में बता दिया, जनरल में होगा जिसमें हम लोग Entry को रिकॉर्ड करेंगे, क्लासीफाई उनको अलग करेंगे, परचेज का अलग, सेल्स का अलग, परचेज रिटर्न अलग, सेल्स रिटर्न अलग। समराइजिंग करना, समराइजिंग का मतलब ट्रेडिंग Account अलग बनेगा, कितना खरीदा कितना बेचा, है ना। उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस Account बनेगा, कितना एक्सपेंस हुआ, कितना इनकम हुआ, कितना प्रॉफिट है एक्चुअल, कितना लॉस है। इंटरप्रेटिंग है, फाइनेंशियली पोजीशन निकाली जाएगी बिजनेस की कि पूरे साल भर के दौरान में एंड में फर्म के पास कितना बचा या नहीं बचा। अगर फर्म लॉस में चली गई तो फर्म को बंद कर दो और प्रॉफिट में चली गई तो फर्म के अंदर और अच्छे चेंज करो जिससे फर्म और अच्छा बेनिफिट अराइज करे।
अब बात यह आती है कि ओरिजिन ऑफ accounting का मतलब क्या है कि बिजनेस के अंदर accounting का जन्म कब हुआ। देखिए यहाँ बताया गया है कि फिफ्टीन सेंचुरी इटालियन में एक मैथमेटिशियन थे एंड राइटर थे लूसा पेसोली। इन्होंने क्या करा, लूसा पेसोली ने एक क्रिएट किया सिस्टम बेसिस ऑफ accounting, यानी कि accounting के जन्मदाता कौन कहलाएंगे, लुका पेसोली, ठीक है। तो इन्होंने accounting को जन्म दिया फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर। ये इन्होंने मैथमेटिशियन एक राइटर थे जिन्होंने accounting के ऊपर बहुत अच्छी बुक्स लिखी और ये राइटर माने गए किसके, accounting के भी। तो Pacioli create of the accounting of journal and ledger, है ना। इन्होंने क्या करा, एक सिस्टम बनाया, एक क्रिएट किया सिस्टम। किसी चीज़ को बनाने को कहते हैं हम क्रिएट करना सिस्टम, है ना। इन्होंने क्रिएट किया सिस्टम ऑफ बेसिक accounting और क्रिएट किया सिस्टम ऑफ जर्नल, यानी जो भी काम हो रहा है उसको सिस्टम में रिकॉर्ड में आना चाहिए, जिससे एविडेंस हो कि हम ये काम कर रहे हैं तो हमारे पास इसका प्रूफ है। आज हम प्रूफ के लिए हर चीज़ लेते हैं, हम कोई भी मोबाइल लेते हैं तो उसका एक प्रूफ हमें बिल के तौर पर मिलता है, हम कोई शॉपिंग करने जाते हैं तो उसका बिल करवाते हैं, तो ये सब क्या है, प्रूफ है हमारे पास, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं इसका। देखिए इसमें आगे है इन्वेंट्रीज, रिसीप्ट्स कितनी हो रही हैं, closing entries, opening entries, trial balance which are still in use today. आज हम लोग देख रहे हैं कि accounting में हम लोग इन्वेंट्रीज का मतलब होता है कोई कच्चा माल हम खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, है ना, स्टॉक है, है ना, ओपनिंग स्टॉक हो गया, क्लोजिंग स्टॉक हो गया। हम जब आगे टॉपिक करेंगे उसमें क्लियर करूंगा inventory का मतलब क्या होता है। Inventory में अभी आप समझेंगे तीन चीज़ होती हैं, एक तो होता है रॉ मटेरियल, एक होता है वर्किंग प्रोग्रेस, एक होता है फिनिश गुड्स, है ना। एक तो वो जो कच्चा माल लिया, कच्चा माल फैक्ट्री में गया, मशीनीकरण के द्वारा बनना स्टार्ट हुआ, वर्किंग प्रोग्रेस बन के तैयार हो गया, मार्केट में जाने की तैयार है, इस प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग फिनिश गुड्स। Receivables में भी दो चीज़ होंगी, कई बिल पेमेंट होते हैं, कई कस्टमर बिल के द्वारा पेमेंट करते हैं, कई बिजनेस में बिल के द्वारा रिसीव करते हैं, bills pay and bill receive. Closing entry वो होती है जो वर्ष के एंड में की जाती है, तो उन्हें closing Entry कहेंगे। ट्रायल बैलेंस का मतलब होता है कि, अ, हम जो अब शीट बनाएंगे लेजर के बेसिस पर, उसमें कोई मैथमेटिक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, उसकी एरर नहीं आ गई हो, क्योंकि ट्रायल बैलेंस के बाद हम लोग बनाएंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो आज हम ये सब देख रहे हैं। इसके बाद मैंने लिखा है he also brought the concept of double entry system account which states that there are two sides of each transactions, they are debit and credit. देखिए मेरे नोट्स की सबसे बड़ी खासियत एक ही बात है कि मैंने उन बच्चों को देख करके भी नोट्स बनाए हैं जो बच्चे मिडिल होते हैं, जो बच्चे थोड़ा सा डाउनवर्ड होते हैं और जो बच्चे एक हाई लेवल पे होते हैं। मैंने तीनों बच्चों के बेसिस को ध्यान में रखा है और भाषा को इतना सरल लिया है कि अगर आप इजीली तरीके से मेरी वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। इसलिए वीडियो को एंड तक बराबर अगर देखते रहेंगे आप लोग बिना डाइवर्ट हुए इधर उधर, तो यकीनन एक दिन आपको आदत पड़ जाएगी AMIT commerce point की हर एक वीडियो देखने की। और आप बिना कोचिंग के भी अगर मेरी वीडियो को एंड तक देखते हैं ना, तो हर एक चैप्टर आपको मैं बहुत ईजिली सिखाऊंगा, ये मेरा वादा है। और आपकी परसेंटेज बनाने का भी मेरी, मेरा प्रॉमिस है कि आपकी परसेंटेज भी कम नहीं आने दूंगा मैं, ये मेरा वादा है पूरा, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले बात क्या बोला गया, he also brought the concept of double entry system. What is double entry system? देखिए व्यक्ति के कितने हाथ हैं, दो आते हैं तो एक को बोल दो डेबिट, दूसरे को बोल दो क्रेडिट। अच्छा मुझे बताइए, दिन के बाद क्या होता है? दिन के बाद हम दोपहर नहीं बोलते हैं, दिन के बाद हम बोलते हैं रात। सिक्के के दो पहलू बताइए, हेड और टेल। ये होता है ना, सच के बाद क्या आता है? बोलते हैं ना झूठ, सच और झूठ। जन्म के बाद क्या है? मृत्यु। तो हर एक चीज़ के क्या दो पहलू हैं, तो accounting के भी दो पहलू होंगे, डेबिट और क्रेडिट। इसके भी रूल्स हम आगे बढ़ेंगे। अभी तो आप इतना समझो कि अगर कोई चीज़ गई है तो कोई चीज़ आई है बिजनेस में। अगर मैंने कोई पेन बेचा है, मान लीजिए मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मैं पेन बेच रहा हूँ, तो मेरे पास पैसा आ रहा होगा, तो मेरे पास से क्या गया पेन, और मेरे पास क्या आया पैसा। तो यहाँ पर accounting इस बेसिस पर बोल रही है डबल Entry सिस्टम। अब आपको ये बात समझना है कि जो चीज़, जो ट्रांजेक्शन दो जगह इफेक्ट कर दे, है ना, वो आपका बोथ ऑफ ट्रांजेक्शन जो इफेक्ट करे टू साइड्स, वो कहलाएगा डबल Entry सिस्टम। वैसे तो ट्रांजेक्शन चार होते हैं, कैश ट्रांजेक्शन, यहाँ पे ट्रांजेक्शन शब्द आया एक बता रहा हूँ मैं, cash transactions, credit transactions, paper transactions और बार्टर ट्रांजेक्शन्स, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, objective of accounting. देखिए जो टॉपिक है उसका नाम समझिए आप, ऑब्जेक्टिव। हर चैप्टर का क्या है, एक उद्देश्य होता है, और ह्यूमन यानी कि हम लोगों का भी क्या जन्म लेने का एक उद्देश्य है कि मुझे अपनी लाइफ में क्या अचीवमेंट करना है, मुझे क्या बनना है, इसके सपने हम लोग बचपन से ही देखते हैं और पूरे पूरे करने में हम लोग अपनी पूरी स्ट्रगल, पूरी मेहनत लगा देते हैं। तो बच्चों ये आपने जो सपना कॉमर्स लेने के बाद जो अब देखा होगा, कई बच्चे सीए करना चाहेंगे, कई बच्चे सीएस करना चाहेंगे, कई बच्चे एमबीए के सपने देख रहे होंगे, कई बैंकिंग में जाना चाहेंगे, कई डीसीडब्ल्यूए का कोर्स करेंगे, कई accounting का कोर्स करेंगे। मैं इसके एडवांस वीडियो बना के डालूंगा जिसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि कॉमर्स लेने के बाद आप क्या कर सकते हैं। और कई लोग कहते हैं कि कॉमर्स क्यों ले ली, कॉमर्स में कुछ नहीं है। और कई लोग बच्चों के कहने से, अपने सीनियर के कहने से, माँ बाप के कहने से, या कहीं ना कहीं कहीं किसी और के कहने से ले लेते हैं। तो बच्चों मेरा मानना ये है, अगर आपने कॉमर्स ले ही लिए किसी के भी कहने से, और यदि आपने अपने इंटरेस्ट से भी ले लिए, तो आप इसमें बहुत आगे तक अच्छे स्कोप पे जा सकते हैं, बहुत अच्छी लाइफ बना सकते हैं। आप उन सब लोगों का धन्यवाद दो जिन्होंने आपको राय दी है कॉमर्स लेने की। कॉमर्स बच्चों छोटा मोटा विषय नहीं है, आपकी लाइफ को बनाने में बहुत बड़ा काम कर सकता है अगर आप उसको सही तरीके से सही कंटेंट को समझते हैं, सिर्फ रट्टा नहीं मारते हैं और सिर्फ पास होने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं। तो मेरा मानना यह है कि कॉमर्स में आप अपनी लाइफ को बहुत अच्छे अचीवमेंट तक पहुंचा सकते हैं। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं फटाफट। पहला लिखा है to keep systematic and complete record of all the financial transactions. देखिए ये पहले बात हो चुकी थी कि accounting में सबसे पहले सिस्टमेटिक मैनर के अंदर आप हर एक Entry को कंप्लीटली रिकॉर्ड करोगे। ये नहीं कि आपने कोई Entry करी, जैसे मैंने कोई माल बेचा तो मेरे पास पैसा आ रहा तो कैश Account मैं डेबिट करूंगा टू सेल्स। अब मैं सोच रहा हूँ Entry क्या करें, कल कर लेंगे, कल नहीं, आज पैसा आया तो accounting में आज ही Entry होगी। आप कभी भी दुकानदार के पास जाना, आप देखना अगर वो कोई माल बेच रहा है तो हाथों हाथ एक रजिस्टर उसके हाथ में होता है, उसमें Entry कर लेता है। आजकल तो एक ऐप आ गया है, खाता ऐप करके, उधार ऐप करके एक ऐप चल रहा है जिसमें हम लोग खाता बुक के नाम से अपन रिकॉर्ड कर लेते हैं हाथों हाथ। काम बहुत ईजी हो गया जब से ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हुए हैं। नेक्स्ट है बिजनेस के अंदर प्रॉफिट और लॉस निकालना, ये पूरे साल भर के दौरान होगा। फाइनेंशियल ईयर तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च, और अगर कैलेंडर ईयर तो एक अप्रैल, एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर तक होगा। ये आपको ध्यान रखना है, इस साल भर के दौरान में ही एनालिसिस करना है कि प्रॉफिट हुआ या फिर लॉस हुआ। फिर उसके बाद हमें दिख रहा है to ascertain the financial position of the business.
फर्म की फाइनेंशियल पोजीशन को फाइंड आउट करना है कि फर्म प्रॉफिटेबिलिटी में चल रही है लॉस में चल रही है, इसके लिए हम बैलेंस शीट बनाएंगे। तो इसमें सबसे पहले to keep the systematic complete record, यानी हमें अपने रिकॉर्ड्स को पूरा कंप्लीट लिखना है, आधा अधूरा नहीं रखना जिससे पूरी जानकारी नहीं मिल पाई तो एंड में चल के आप फाइनेंशियल पोजीशन सही सही नहीं निकाल सकते। और फाइनेंशियल पोजीशन निकालने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी एसेट्स कौन सी है। बच्चों देखो एसेट्स के लिए मैं जब वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट, उसमें बिल्कुल क्लियर करूंगा, लेकिन अभी मैं आपको बस ये समझा दूं, जो बिजनेस को प्रॉफिट देने के लिए, प्रॉफिट देने के लिए जो फर्म को ज़रूरी चीज़ें चाहिए, जो फर्म लॉन्ग टर्म के लिए अपने पास जनरेट करेगा, वो सब एसेट्स है। ये ध्यान रखना आप, ध्यान से सुनना, दोबारा बोल रहा हूँ, जो बिजनेस में लंबे समय तक के लिए बिजनेस को प्रॉफिट में कनेक्टिविटी देती रहेंगी, वो फर्म के लिए क्या उसकी एसेट्स है। और फर्म वो चीज़ तभी बॉन्ड कर सकता है अपने यहाँ जब वो उन चीज़ों के लिए कुछ ना कुछ पे करेगा, तो लायबल होगा आउटसाइडर के लिए, ठीक है। जितना उसके पास आएगा उतना ही उतना जाना चाहिए, और ये बैलेंस इक्वल होगा तो फर्म का मतलब फाइनेंशियली कंडीशन सही चल रही है, ठीक है। अब इसमें फोर्थ टॉपिक आ रहा है to provide the information to various groups and users. अब देखिए बिजनेस को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो चाहिए होती है वो कहाँ से मिलती है, ग्रुप और यूजर्स के द्वारा। यूजर्स दो होते हैं, इंटरनल यूजर्स और एक्सटर्नल यूजर्स। ग्रुप में दो ग्रुप होते हैं, डायरेक्ट ग्रुप और इनडायरेक्ट ग्रुप। इसको हम लोग इस तरह से भी कह सकते हैं, इंटरनल यूजर्स और एक्सटर्नल यूजर्स। मैंने इसके बहुत सारे एग्जाम्पल आपको पीछे दे दिए थे, इंटरनल यूजर्स कौन से होते हैं और एक्सटर्नल यूजर्स कौन से होते हैं, तो इस पर मैं चर्चा नहीं करूंगा, मैं आगे बढ़ता हूं, या आप पिछली वीडियो में समझ लेंगे जो मैंने बनाई थी। अभी जो टॉपिक आया था इंटरनल यूजर्स और एक्सटर्नल यूजर्स का, मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। ये सारे एक्सटर्नल यूजर्स हैं, जैसे कि कोई बैंक हो गया, कोई सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो गई, फाइनेंशियली इंस्टीट्यूशंस हो गई, कोई कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हो गई बाहर की, है ना, कोई कॉम्पिटिटर्स हो गए, कोई हमारे इन्वेस्टर्स हो गए, पोटेंशियल इन्वेस्टर्स हो गए, क्रेडिटर्स हो गए, सप्लायर्स हो गए, ट्रेड यूनियंस हो गई, गवर्नमेंट, रिसर्चर, कंज्यूमर, पब्लिक, है ना, टैक्स डिपार्टमेंट्स, ये सारे क्या एक्सटर्नल हैं। और इंटरनल यूजर्स है ना, जिनको डायरेक्ट बोला गया है, ऑनर्स हैं, मैनेजमेंट है, एम्प्लॉई है, वर्कर है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है टू फैसिलिटीज डिसीजन मेकिंग। देखिए बिजनेस वही चला सकता है जो बिजनेस में रिस्क लेता है। कहते हैं ना, जो बिजनेस में रिस्क नहीं ले सकता वो बिजनेसमैन नहीं है, ठीक है। और जो परिवार के अंदर परिवार की ख्वाहिशें पूरी नहीं कर सकता वो घर का मुखिया नहीं है, मतलब राजा नहीं है। आगे बढ़ें तो सपने उन्हीं के पूरे होते हैं जो सपनों की उड़ान के लिए वो किसी भी व्यक्ति को फॉलो नहीं करते, वो अपने फॉलोवर्स पैदा करते हैं, वो किसी को फॉलो नहीं करते। जो किसी को फॉलो करते हैं वो सिर्फ कॉपी करते रह जाते हैं ज़िंदगी में। इसलिए आपको हमेशा बढ़ना है तो अपने परिंदों की उड़ान बहुत ऊंची रखनी है, बहुत सोच आगे उनकी होनी चाहिए। अब चलते हैं हम लोग, ये कुछ ज्ञान भरी बातें थी। To facilitate decision making, accounting information used by the different person, organisations, institutions etcetera. The management to take the decisions from time to time on different matters. देखिए साफ बोला गया यहाँ पर कि accounting को Accounting के अंदर जो बिजनेस में साल भर जो भी चल रहा है, ये सब इन्फॉर्मेशन मार्केट को देख के आती है कि मार्केट के अंदर डिमांड पॉलिसी क्या चल रही है, मार्केट के अंदर कस्टमर का इंटरेस्ट किसमें है ज़्यादा है, कौन सी गुड्स की ज़्यादा डिमांड हो रही है, क्योंकि हर एक व्यक्ति की अलग अलग सोच होती है, हर एक व्यक्ति के अलग अलग विचार हैं। ऑर्गेनाइजेशंस कोई सी भी हो, संगठन कोई सा भी हो, कोई से भी इंस्टीट्यूशंस हो, वो अपना मैनेजमेंट जो चलाते हैं, वो डिसीजन जो लेते हैं, वो समय समय पर सिर्फ ये देखते हैं कि कितना टाइम के अकॉर्डिंग। आज देखिए 2021 की बात करें हम लोग तो समय कितना बदल गया है। आज हर एक व्यक्ति को बहुत ही ईजिली हर चीज़ चाहिए, इसलिए वो आज व्यक्ति अपने घर पे बैठे बैठे मोबाइल से ही सारे ऑनलाइन काम करता है। तो ये क्या है, टेक्नोलॉजी है जो टाइम टू टाइम चेंज हुई। आज हमें हर चीज़ बड़ी आसानी से घर पे मिल जाती है। हम कोई भी ऑर्डर करते हैं, है ना, ऑनलाइन शॉपिंग कर, करते हैं हम लोग, ऑनलाइन की तरफ कोई भी ऑर्डर करते हैं हमारे घर तक आ जाता है। तो बेटा ये मैनेजमेंट की क्या है, मैनेजमेंट ने क्या करा है, इस पर डिसीजन लिया है ना, तभी तो हमारे फ्यूचर में हमारे लिए और भी अच्छे अच्छे कुछ इंप्लीमेंटेशन चेंज आएंगे जो हमें बहुत ईजिली टाइम को सेव करते हुए हमें हमारी लाइफ को और सरल कर देंगे। नेक्स्ट टॉपिक है, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, to meet the legal requirement. To meet the legal requirement का मतलब होता है लीगल फॉर्मेलिटीज, लॉ। कोई भी बिजनेस तभी किया जा सकता है जब कानूनी प्रक्रिया को पूरा मानता हो, लीगल रिक्वायरमेंट लॉ को मानता हो। कोई भी लॉ सेक्शन ऑफ एक्ट के तहत हम बिजनेस कर सकते हैं, विदाउट लीगल लाइसेंस के बिना हम कोई भी काम व्यापार नहीं कर सकते। तो हमें सरकारी, सरकार के द्वारा बनाए गए नियम को पूरा फिल करना होता है, उनको मानना होता है। तो पढ़ते हैं इसको। Accounting का जो एम है, to meet the various legal requirement, the account record provide the best basis for filling returns of the both direct as well as indirect taxes. देखिए सरकार को हमें वर्ष के एंड में जो असेसमेंट ऑफ ईयर होते हैं 31 मार्च को सरकार को जितना भी हमारे यहाँ आउटपुट आया और आउटपुट हुआ, जो हमने माल खरीदा और बेचा, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन सरकार के पास जाती है और उसके रिकॉर्ड मेंटेन होते हैं। और ये बताता है कि हमने जितना भी जनरेट ऑफ प्रॉफिट किया, जितना भी हमने एक्चुअल कमाया, उस पर कितना टैक्स हमने पे किया। सरकार हर एक संस्था से उसका रिकॉर्ड मंगवाती है या उसका रिकॉर्ड ऑडिटिंग के द्वारा चेक होता है और उस कहीं वो टैक्स की चोरी नहीं कर रहा है ये भी देखा जाता है। अगर वो टैक्स पेयर है, ईमानदारी से टैक्स पे कर रहा है, तो सरकार उसको भारत देश के अंदर काम करने की छूट देती है। ठीक है, कई लोगों को सब्सिडी भी मिलती है। ठीक है, सब्सिडी वैसे स्कूल को, कॉलेज को, है ना, और ये मंदिर वंदिर को मिल जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है, समझ गए होंगे आई थिंक आप इसको। तो हम दो प्रकार के टैक्स लगते हैं, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। अब तो इन सब दोनों को मिलाकर के जीएसटी आ चुका है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं सेवेंथ, प्रोटेक्टिंग बिजनेस एसेट्स। देखिए प्रोटेक्ट का मतलब होता है कि किसी चीज़ को सुरक्षा के चक्र में लेना। जैसे कि कोई पीड़ा आती है तो माँ बाप बच्चों को अपने सुरक्षा कवच में ले लेते हैं। उसी तरीके से बिजनेस में अगर कोई दिक्कत आ रही है तो बिजनेस की एसेट्स को पहले प्रोटेक्ट करना। अगर एसेट्स बिजनेस की ख़त्म हो गई तो बिजनेस ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो हर एक बिजनेस का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, अपने जो भी accounting is to be have records of assets own by the business. Business जो भी अपने, है ना, इन्वेस्टमेंट से, अपने खुद की मेहनत से जो भी एसेट्स डेवलप करेंगे बिजनेसमैन को, उनको पहले अपने प्रोटेक्ट करना है कि एसेट्स को पहले बचाया जा सके, जिससे बिजनेस आगे चलाने में दिक्कत ना।
इसी के साथ हमारा नेक्स्ट टॉपिक बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट स्टार्ट हो रहा है, difference between book keeping and accounting. कई बच्चों के फ़ोन आए कि सर हमारे को ना इसका मीनिंग समझाना है, हमें क्लियर समझ में नहीं आता है और ये थोड़ा सा सरल रूप में आप बना के दीजिए। तो मैंने सोचा कि अपने इस वीडियो में मौका मिला है तो मैं बच्चों को एक सेपरेट थोड़ा सा इसको बता ही दूँ। तो आप थोड़ा सा ध्यान देना कि what is book keeping और accounting क्या है। देखिए Book keeping में पहली बात जो मैंने फर्स्ट फर्स्ट मीनिंग समझाया था आपको, उसमें आपको मैंने बताया था कि बिजनेस के अंदर सबसे पहले हम ट्रांजेक्शन को क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। क्या करते हैं? रिकॉर्ड करना, क्लासीफाई करना, आइडेंटिफाई करना, है ना, ट्रांजेक्शन्स में मेजरमेंट करना, टर्म्स ऑफ मनी में, ये क्या है? रिकॉर्ड है, मतलब ये Book keeping है। तो Book keeping में रिकॉर्ड का मतलब जर्नल, जर्नल मतलब Book keeping, क्लासीफाई मतलब लेजर, लेजर मतलब Book keeping. तो ये सब चीज़ें क्या Book keeping के चैप्टर हो गए। देखिए जो समराइजिंग की बात आ रही है वो accounting में आ रही है। Trading, P and L, balance sheet, financial statement, ये सब क्या आपका accounting है, जिसमें किसी चीज़ के रिजल्ट तक बात की जाए, प्रॉफिटेबिलिटी की बात की जाए, लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, इसकी बात की जाए। बेटा ये क्या है? ये आपका है accounting, यही है आपका accounting. ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा, it is a beginning stage of acts and base of base of accounting, यानी कि ये प्राइमरी स्टेज है मेरे बच्चों, यानी कि Book keeping प्राइमरी स्टेज है। बिजनेस जब स्टार्ट होता है तो सबसे पहले उसकी Book keeping स्टार्ट होती है, accounting में रिकॉर्ड आता है, क्लासीफाई आता है, उसके बाद बिजनेस एनालिसिस, इंटरप्रेटिंग और रिजल्ट तक पहुंचता है। जब हम बिजनेस में खरीदेंगे बेचेंगे नहीं तो हम उसके फाइनेंशियल कंडीशन तक कैसे पहुंचेंगे? तो Book keeping प्राइमरी स्टेज है और accounting सेकेंडरी स्टेज है। हम सेकेंडरी स्टेज इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिजनेस में एंड में हम लोग बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस की कैलकुलेशन करते हैं, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन की पता करते हैं। परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर Book keeping में जूनियर स्टाफ भी काम कर सकता है, क्योंकि Book keeping में इतने ज़रूरी नहीं होता है कि ज़्यादा पढ़े लिखे लोग चाहिए, हम, हम क्लरिकल लोगों से भी काम चला लेते हैं। लेकिन सीनियर स्टाफ की बात करें accounting की, तो accounting में सीनियर स्टाफ चाहिए। जब हम किसी की ऑडिटिंग कराते हैं तो चार्टेड अकाउंटेंट के द्वारा या ऑडिटर्स के द्वारा बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों की ऑडिटिंग करवाते हैं, तो वहाँ पढ़े लिखे व्यक्ति चाहिए होते हैं। ठीक है, नेचर, नेचर की बात करें तो यहाँ पे क्लरिकल और रूटीन नेचर वाले लोग इसमें Book keeping में मेंटेन होते हैं, है ना। लेकिन बात करें अगर accounting की तो यहाँ पे एनालिस्ट और डायनेमिक, डायनेमिक नेचर टाइप के व्यक्ति होते हैं, जैसे मैंने बताया, जो दिमाग से बहुत ज़्यादा तेज़ हों, जो बहुत ज़्यादा एनालिसिस कर सकें, जो, जो टैक्स पेयर नहीं होते, जो चोरी करते हैं टैक्स की, उनके रिकॉर्ड को खंगाल सकें, पूरा खोज सकें, जैसे सीआईडी ऑफिसर होते हैं, उसी तरीके से ये चार्टेड अकाउंटेंट और बड़े-बड़े ऑडिटर्स उसको चेकआउट करके इसकी पूरी लीक पोल निकालते हैं। रिलेशन की बात करें तो ये बेसिस ऑफ accounting है, ये accounting का बेस है। और इसकी बात करें तो it's begins where, where book keeping end, यानी कि Book keeping के ख़त्म होने के बाद जो स्टार्ट होता है वही accounting है। तो Book keeping कहाँ खत्म होती है? ट्रायल बैलेंस पर, यानी क्लासीफाई के बाद जो स्टार्ट हुआ Book keeping है, ओ सॉरी accounting है। और accounting से पहले जो भी चल रहा था, है ना, वो सब क्या है? Book keeping है। रिकॉर्ड, क्लासीफाई, आइडेंटिफिकेशंस, ये सब क्या है? मेजरमेंट करना टर्म्स ऑफ मनी में, ये सब क्या है? Book keeping है।
नेक्स्ट है, आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा, special skills. Book keeping is mechanical nature and thus does not require to special skills. आज एक लेबर है, अगर मान लीजिए मैंने उसको कह दिया ये मशीन है, यहाँ पर ये बटन दबाना है और बटन चालू करना है, मशीन के अंदर ऐसे काम करना है, उसको सिखा दिया, आप बताओ उसको कहाँ पढ़ाई की जरूरत है। लेकिन जो मशीन को बना रहा है, जिसने मशीन को बनाया, मुझे बताइए कि वो पढ़ा लिखा होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो इंजीनियरिंग करके जो व्यक्ति आया जिसने मशीन बनाई, उसका पढ़ा लिखा होना वो accounting है। लेकिन जो लेबर वहाँ पर खड़ी होकर के काम कर रही है वो Book keeping है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट है इंटरेस्ट। इंटरेस्ट में आ रहा है outsiders do not have interest. देखिए Book keeping में बाहर के लोग इंटरेस्ट नहीं लेंगे। बाहर के लोग कौन होते हैं? जो इंटरनल एक्सटर्नल यूजर्स होते हैं, do not have a part of interest. लेकिन जो accounting है, various groups including outsiders have a interest in it, यानी कि accounting में जो एक्सटर्नल यूजर्स हैं जितने भी मैंने बताए थे वो सब इंटरेस्ट लेंगे, क्योंकि अगर बिजनेस ग्रोथ करता है तो उसके साथ साथ कई लोग ग्रोथ करते हैं। अगर स्कूल अच्छा चलेगा तो वैन वालों का भी काम अच्छा चलेगा, वहाँ पे दुकानें जो छोटी मोटी खुली हैं वहाँ पे काम अच्छा चलेगा, स्कूल के अंदर कैंटीन है उसका काम अच्छा चलेगा। तो कई लोग जो बाहर का, बाहर के लोग स्कूल से बंधे हुए हैं, तो इंटरनल एक्टिविटी अच्छी चलेंगी। अगर अच्छी पढ़ाई होंगी, अच्छे टीचर अच्छा पढ़ाएंगे तो ज़्यादा एडमिशन होंगे, ज़्यादा एडमिशन होंगे तो ज़्यादा वैन वाले आएंगे, ज़्यादा दुकानें खुलेंगी, ज़्यादा व्यवस्था होगी और हर किसी को रोज़गार मिलेगा। तो यही चीज़ है एक्सटर्नल में। नेक्स्ट है रिजल्ट। Book keeping जो है does not show the operating result of the business. Book keeping वर्ष के एंड और वर्ष के दौरान सिर्फ रिकॉर्ड मेंटेन करने का काम करती है, रिजल्ट बताने का काम नहीं करती है। लेकिन accounting शो करती है operating result of the business of accounting, यानी कि वर्ष के एंड तक हमें accounting बताती है कि ये फर्म को प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है डेफिनेशन ऑफ accounting, जो पहले हमने पढ़ा था। आज मैं क्लियर कर रहा हूँ कि डेफिनेशन भी दो है, एक तो ट्रेडिशनल डेफिनेशन, एक मॉडर्न है। तो ट्रेडिशनल और मॉडर्न में डिफरेंस समझते हैं क्या है, फटाफट देखते हैं। पहला है according to the, according to R N Anthony, accounting system है is a means of collecting, summarising, analysis, reporting in a monetary terms the information of business. देखिए सिंपल भाषा में बात करी गई है कि accounting में जो सिस्टम है वो क्या है, पहले कलेक्टिंग करना, सूचनाओं को कलेक्ट करना, उसको समराइजिंग करना जिसमें trading, penal, balance sheet, analysis करना, रिजल्ट निकालना, है ना, summarising trading, penal, balance sheet बनाना, और वो ट्रांजेक्शन जो मॉनेटरी टर्म्स हो, मॉनेटरी मतलब जिसको हम टर्म्स ऑफ मनी में कन्वर्ट कर सकते हो, वो मॉनेटरी की बात हो रही है। मॉडर्न डेफिनेशन की बात करें तो थोड़ा सा मैं ट्रेडिशनल से थोड़ा सा चेंज इसमें जाऊंगा कि accounting is the process of identify, measuring, recording, communicating economic information to the permit informed judgment and decision by the users to information according to American Institute of Chartered Public Accounts 1970. 1970 में जो डेफिनेशन दी गई वो थोड़ी सी चेंज है, बाकी सेम है। देखिए हर ट्रांजेक्शन को आइडेंटिफाई करना, उसको मेजर करना, है ना, मेजर करना मतलब उसको पहचानना कि इसमें कितना पैसा गया और कितना गुड्स आया है, ये मेजर करना, उसको रिकॉर्ड करना जनरल में, कम्युनिकेटिंग करना इंटरनल और एक्सटर्नल यूजर्स के द्वारा। इकोनॉमिक जो इन्फॉर्मेशन है उसके इकोनॉमी का मतलब होता है कि जो हम लोगों ने इनकम जनरेट करी है उसकी इन्फॉर्मेशन हमें होनी चाहिए और एक जजमेंट निकालना, जजमेंट एक ऑनर के द्वारा निकाला जाएगा, जो बिजनेस का मालिक है वो डिसीजन लेगा, अच्छा मैनेजमेंट ले, लेके चलेगा, इन्फॉर्मेशन लेगा। यही चीज़ पता लगाना कि बिजनेस के अंदर जो बिजनेस चल रहा है पूरे साल भर उसमें प्रॉफिट कितना हो रहा है, लॉस कितना हो रहा है। तो ये एक सिंपल डेफिनेशन थी जो मैंने आपको समझाई। आई थिंक आपको थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट टॉपिक जो है मेरा वो है branch of accounting. Branch of accounting जो नेक्स्ट टॉपिक है, मैं बताना चाहूँगा कि accounting तभी चल सकती है जब इसकी ब्रांचेस होगी। अकेला व्यक्ति कभी भी कोई काम नहीं कर सकता। आज सरकार जो देश चला रही है वो भी कई ब्रांचेस में चला रही है और सरकार को चलाने के भी कई रूप आपने देखे कि सबसे पहले देश के अंदर जो मुखिया माना गया है वो है हमारा प्रधानमंत्री। लेकिन देश में जो फाइनल डिसीजन लेगा, जिसके साइन बिना कोई काम, बड़े-बड़े जो अध्यादेश जारी किए जाते हैं, वो होता राष्ट्रपति, सुप्रीमो, उसके बाद मुख्यमंत्री, उसके बाद आप समझ जाइए कि नीचे नीचे पूरी चैन बनी होती है। उसी तरीके से हमारे accounting के अंदर भी ब्रांचेस होती हैं accounting को संभालने के लिए, या देश को संभालने के लिए राजनेता होते हैं, हमारे देश का प्रशासन होता है, सब कुछ जो मेहनत करते हैं। ऐसे ही हमारे accounting को संभालने के लिए कुछ ब्रांचेस होती हैं, जैसे कि पहली फाइनेंशियली ब्रांच, दूसरा कॉस्ट ब्रांच, तीसरा मैनेजमेंट ब्रांच, फिर चौथा सोशल ब्रांच, फिर टैक्स डिपार्टमेंट, फिर ह्यूमन रिसोर्स, फिर गवर्नमेंट accounting. तो हम there are seven part of branch of accounting. Let's have a discuss about all the queries and inquiries each and every one by one. Now first is financial accounting हम लोग बात करेंगे अब। तो Branch of accounting में पहले आ रही है फाइनेंशियल accounting, फिर वही चीज़ दोबारा देखो, एक बार अगर आपने शुरुआत में अच्छा पढ़ लिया तो बाद में दिक्कत नहीं आई, मैंने पहले ही बोला था। Financial accounting is the original book, मैंने बताया फाइनेंशियल accounting पूरे साल भर में निकला जाता है, ये ओरिजिनल बुक मानी गई है। इसमें फिर वही आएंगी रिकॉर्डिंग, क्लासीफाई, समराइजिंग, है ना, सब चीज़ें वही आने वाली है। तो financial accounting is that branch of accounting which record all the transactions जो फाइनेंशियली है और जो इवेंट है, जो खरीदा बेचा, purchase, sales, returns, loss, profit, income, assets, liabilities, इनको समराइज करना, इनको पहचानना, इनको पर्टिकुलर फॉर्म में लिखना, ट्रेडिंग कितना किया, कितना खरीदा बेचा, कितना प्रॉफिट लॉस हुआ, कितना हमने बैलेंस शीट में मेंटेन किया, प्रॉफिट वगैरह जो भी हमारा इक्वल निकाला, इंटरप्रेटिंग करना, इन पर विश्लेषण करना। और बिफोर द कम्युनिकेटिंग, कम्युनिकेटिंग भी दो टाइप से हो गया, इंटरनल यूजर्स और एक्सटर्नल यूजर्स, फिर रिजल्ट तक पहुंचना जो यूजर्स पहुंचाएंगे, ठीक है। इन शॉर्ट टर्म्स में कहें तो financial accounting is confined confirm sorry confirm to the preparation of the financial statements, profit and loss accounts and balance sheet for the users of accounting informations. यानी कि फाइनल हमें एंड तक बैलेंस शीट पहुंचा बनानी है जिसमें हमें मालूम पड़े कि हमारी एसेट्स कितनी है, लाइबिलिटीज कितनी है और फर्म की फाइनेंशियल कंडीशन कितनी है, कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है। अगर प्रॉफिटेबिलिटी हो रही तो फर्म, मैंने कहा था, चलती रहेगी, अच्छा चलेगी, और लॉस होगा तो फर्म शायद बंद होगी, वाइंड अप होगा, ठीक है। तो ये हुआ हमारा फाइनेंशियल accounting जो कि एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च और एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर तक मेंटेन होगा। नेक्स्ट है कॉस्ट ब्रांच। देखिए कॉस्ट ब्रांच की बात करें तो कॉस्ट ब्रांच के अंदर It is that branch of accounting which deals with with recording cost with the objective of ascertaining, reducing and controlling cost. देखिए आज मान लीजिए बिजनेस के अंदर डिमांड ज़्यादा बढ़ जाए, डिमांड ज़्यादा हो जाए लोगों की, तो प्राइस कम हो जाएंगे। आज देखिए कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस जो देश में चला, चल रहा है अभी, तो इसने क्या करा, सब्जी के प्राइसेस तोड़ के रख दिए, क्योंकि कई होटल रेस्टोरेंट बंद हो गए। तो क्या हुआ, डिमांड वही थी, डिमांड वही थी, लेकिन प्राइस कम होने लग गया, क्योंकि जितने लोग पहले होटल में रेस्टोरेंट में जाके खाना खा रहे थे अब वो सब जाने बंद हो गए, तो वहाँ जो सप्लाई हो रही थी वो सप्लाई होनी हो गई बंद, तो प्राइसेस करने पड़ गए कम। अब सब्जी जो बहुत महंगी थी बहुत सस्ती हो गई। जैसे ही अभी अब मा-, मार्केट खुलेगा, डिमांड फिर बढ़ेगी तो मांग दोबारा बढ़ जाएगी, तो क्या होगा, प्राइस बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहले अगर बिजनेस के अंदर कोई भी प्रोडक्टिविटी हो रही है किसी भी गुड्स की, अगर उसकी प्राइस ज़्यादा है तो सबसे पहले तो उसको कंट्रोल करना है, जिससे कि middle family, low level family और एक रिच फैमिली सभी लोग उसको यूज़ कर लें। तो उसकी रिकॉर्डिंग कॉस्ट मेंटेन करना, उसका प्राइस ज़्यादा घट नहीं जाए, ज़्यादा बढ़ नहीं जाए, उसका बैलेंस लेके चलना, उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट लेके चलना बहुत ज़रूरी होता है कॉस्ट के अंदर। अगर ज़्यादा कॉस्ट की प्राइस होगी तो आप शायद वो गुड्स नहीं खरीद सकते, आप इच्छा तो रखते हैं लेकिन ले नहीं सकते, वो इतना पैसा नहीं है। और अगर वो चीज़ ज़्यादा सस्ती हो जाएगी तो लोग वह क्या करेंगे, उसका स्टॉक मेंटेन करना चालू कर देंगे, उसकी स्टोर, अ, अ, जो है स्टॉक वैल्यू बढ़ा देंगे उसकी, यानी अपने पास स्टोर करना ज़्यादा चालू कर देंगे, वो भी हानिकारक है। मैनेजमेंट, हर एक बिजनेस को आगे पहुंचाने में बहुत बड़ा हाथ होता है मैनेजमेंट का। Management accounting is the most recently developed branch of accounting. It is the concerned with generating accounting information relating to funds, cost, profit, etc., as it enables the management in a discount, decision making. आप देखिए मैनेजमेंट की बात आती है तो यहाँ पे accounting का एग्जांपल मैं स्कूल से दूंगा। अगर मान लीजिए आप स्कूल में जा रहे हो, वहाँ का मैनेजमेंट आपको बहुत अच्छा दिख रहा है, वहाँ पे स्टाफ मेंटेन है बिल्कुल, आपका जो, अ, अ, ऑफिस है, आपका क्लर्क ऑफिस है, आपका प्रिंसिपल ऑफिस है, आपका वाइस प्रिंसिपल ऑफिस है, आपकी क्लासेस है, आपका आउटडोर है, आपका इंडोर है, आपका लाइब्रेरी सिस्टम है, आपका कैंटीन सिस्टम है, है ना, एक आपके लिए सारी विजिटिंग व्यवस्था कर रखी है, पूरी व्यवस्था सेटलमेंट है, तो आप कहेंगे क्या मैनेजमेंट है यहाँ का। ऐसे ही accounting में ब्रांच बनाई जाती है accounting की, जिसके अंदर Account के अंदर आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि कितना फंडिंग हुआ है, कितना फंड आपने इन्वेस्ट किया है, कितने गुड्स पे क्या कॉस्ट आ रही है आपकी, क्या लागत बन के आ रही है एक माल बनाने में, उस प्रोसेस में रॉ मटेरियल कितना लगा, लेबर कितनी लेबर कितनी लगी, कितना वर्किंग प्रोग्रेस आया, कितना मशीन में खर्चा हुआ, कितनी इलेक्ट्रिसिटी लगी है, उसके बाद बनने के बाद चीज़ में कितना प्रॉफिट ऐड करना है, कितना हमें आगे चल के बिकेगा, कितना फ़ायदा होगा, ये सब निकालना, ये मैनेजमेंट डिसीजन मेकिंग पावर है जो किसी भी चीज़ को करने से पहले ली जाती है। नेक्स्ट है टैक्स अथॉरिटीज़। देखिए इंडिया में अगर कोई भी काम हो रहा है तो उसमें चाहे विश्व में कहीं पे भी कोई काम हो रहा है, गवर्नमेंट टैक्स तो लगाती है, क्योंकि टैक्सेस अगर नहीं लगाएगी तो वेलफेयर सर्विसेज कहाँ से देगी। अच्छी रोड है, अच्छी पानी, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, अच्छे स्कूल, अच्छे कॉलेज जो सरकार बना रही है वो कहाँ से बनाएगी। तो taxes, consumption of taxable income, wealth tax, sale tax, gift tax, GST, जीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी अभी अभी चेंज हुआ है, एक जुलाई 2017 से चेंज हो गया कि अब देश के अंदर कई प्रकार के टैक्स लग के अब एक ही टैक्स बना GST, goods and service tax. इस पर मैंने पहले वीडियो बना रखी है दोनों, वो आप देख लें, मेरी वीडियो में जा करके मैंने लिंक दे रखे हैं, उसमें आप देख लें, चेक कर लें, ठीक है। नेक्स्ट है गवर्नमेंट accounting. गवर्नमेंट accounting के अंदर ये भी एक ब्रांच है, एक सिस्टम है जो फॉलो करना पड़ता है। देखिए हमारी गवर्नमेंट जो होती है वो दो टाइप्स होती है, एक तो होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, एक होती है स्टेट गवर्नमेंट। और स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में भी लोकल बॉडीज़ होती हैं जो गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में काम करती हैं। गवर्नमेंट सरकार चलाती है सेंट्रल में, सेंट्रल पावर देती है स्टेट को, स्टेट पावर देती है अंडर लोकल बॉडीज़ को, जो देश के अंदर छोटे जो भी बिजनेस एक्टिविटीज़ हो रही हैं, जो भी कॉर्पोरेट सोसाइटीज़ हैं, उन पर वो काम करती है, ठीक है। ये बहुत अच्छा टॉपिक था जो मैंने आपको बताया कि कैसे हमारे देश का सिस्टम चलता है। ये आपने टेंथ लेसन में सीखा होगा, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट में। अब बात करते हैं हम लोग सोशल accounting की। डबल सोशल accounting का मतलब है कि double entry system of book keeping as account it deals to measurement of social benefit create and the cost incurred by the enterprises social benefits, housing, medical, education, social cost include exploitation और employee, industries develop करना, rest of unrest environment, pollution, unreasonable terminates etcetera. ये सब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। देखिए आज accounting के अंदर डबल Entry जो सिस्टम आया, Book keeping, इन्होंने Book keeping ने क्या करा, जन रिकॉर्ड करना, सेपरेट बुकों को रिकॉर्ड करना, मेजरमेंट करना और ये पता लगाना है कि जो बिजनेस चल रहा है उससे सोशल का क्या बेनिफिट हो रहा है। प्रोडक्टिविटी एक ऐसी गुड्स की जाए की जाए जिससे लोग अगर उसको खाएं, उसको पहने, उसको यूज़ करें तो कुछ सीखें, कुछ अच्छा हो। आज देखिए फास्ट फूड जो हम खा रहे हैं, कहीं ना कहीं उससे हमारी बॉडी को नुकसान होगा, बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा होगा। बच्चों जो छोटी छोटी उम्र के वो तनाव में आ जाते हैं, जल्दी याद नहीं होता है, उनकी बॉडी में फैट बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, जो कहीं ना कहीं बीमारी का भी कारण बनता है बहुत बड़ा। और मेरा मानना यह है कि पेरेंट्स को इस, इस तरफ ध्यान देना चाहिए और थोड़ा सा इन चीज़ों से दूर रह करके घर के ही पोषक तत्व, न्यूट्रिशन फूड्स खाएँ, पोषक तत्व खाएँ, जिससे हमारी बॉडी बहुत अच्छा हमारे लिए अच्छा काम करे और हमारी लाइफ को भी हम स्वस्थ रखें। आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ सोशल बेनिफिट होना चाहिए, मेडिकल सुविधाएं अच्छी हो, अच्छे मेडिकल हॉस्पिटल्स खुलने चाहिए। एजुकेशन की बात करें तो अच्छे कॉलेज, अच्छे स्कूल होने चाहिए। सोशल के अंदर जो हम लोग देखते हैं समाज का शोषण जो होता है, गरीबों के संग अत्याचार जो हो रहे हैं वो कम होने चाहिए, है ना। उनको अच्छे प्राइस पर हम लोग अगर गुड्स दें तो बढ़िया है। इंडस्ट्री अच्छी डेवलप होनी चाहिए, इन्वायरमेंटल ज़्यादा से ज़्यादा कम पॉल्यूशन हो, ऐसे हमें प्रोडक्टिविटी करनी चाहिए और हमें रिजनेबल तरीके से कॉस्ट को रखते हुए माल बेचना चाहिए। ये हमारी समाज को लेकर के हमारी उद्देश्य है। अब आ रहा है ह्यूमन accounting. ह्यूमन रिसोर्स बहुत ज़रूरी है। देखिए ह्यूमन रिसोर्स नहीं होगा, अगर लेबर रिसोर्स नहीं होगा तो हम गुड्स कैसे बनाएंगे। आज देखिए माइग्रेशन हुआ, आज कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस से एक देश से दूसरे देश के कोने में लोग भाग गए। क्यों? क्योंकि उनके सामने सबसे बड़ी पीड़ा आ गई कि लोग खाएंगे कैसे, दो वक्त की रोजी रोटी नहीं रही, तो लोगों ने क्या करा, माइग्रेशन कर दिया। तो माइग्रेशन एक बहुत बड़ा पॉइंट है।
तो human resource are the means for the people organization source. It is a measurement of the cost and value of people employed to the organization. एक ऑर्गेनाइजेशन अगर मान लो दस लेबर से काम करवा रही है तो उसको पता होना चाहिए कि एक लेबर के द्वारा कितनी प्रोडक्टिविटी हो रही है और उसको वो कितना पेमेंट उसको दे रहा है। तो ये कैलकुलेट करना इट्स सो वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो करवा रहे हैं उसके बदले में आप कितना दे रहे हैं और कितना आपको एक लेबर के द्वारा प्रॉफिटेबिलिटी हो रही है। तभी आपको लग-, जब कोई लेबर काम करती है तो मालिक उससे दस गुना काम लेता है तब उसको पेमेंट देता है, वरना उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही। मैंने आप लोगों को आज बहुत काफ़ी सिखाया, बहुत बताया, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। और आपने अभी तक के टॉपिक में अगर बराबर मेरी वीडियो एंड तक देखी है तो ये वीडियो बहुत आपको हेल्प करेगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, इसी में पार्ट थर्ड।